दोस्तों बात करेंगे डीएसएसबी की एक नई भर्ती के बारे में और इसके फॉर्म फिलअप के बारे में बात करेंगे कि कैसे आपको इसके लिए फॉर्म को अप्लाई करना है। डीएसएसबी के द्वारा जो है एक और नई भर्ती निकाली गई है जिसका आप विज्ञापन देख सकते हैं, ये है और इसमें जो है चौदह सौ निन्यानवे पदों पे वेरियस पोस्ट आपके रहने वाले हैं। जिसमें आप देखेंगे आपके बहुत सारे पद हैं, लाइब्रेरियन के पद है, लेबर ऑफ लेबरर ऑफिसर के हैं, टीजीटी की वैकेंसी है कंप्यूटर साइंस, इसके अलावा जूनियर इंजीनियर की वैकेंसी है, लेबोरेटरी असिस्टेंट केमिकल केमिस्ट्री की, ड्राफ्ट्स मैन ग्रेड सेकेंड की वैकेंसी है, इसके अलावा इंस्ट्रक्टर सिविल डिफेंस की वैकेंसी है और भी तमाम तरह की वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। House father matron, house mother matron की वैकेंसी है, देखेंगे चालीस, किसी में छब्बीस पद है। इसके अलावा care taker male, care taker female की वैकेंसी है, स्टेनोग्राफर की वैकेंसी आपको देखेंगे एक सौ अट्ठासी पद है, असिस्टेंट सैनिटरी इंस्पेक्टर, इस तरह के आप देखेंगे तो वेरियस पोस्ट पे अलग अलग डिपार्टमेंट में वैकेंसी निकाली गई है। अगर आप एलिजिबल है इस भर्ती के लिए आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है आज का हम इस वीडियो में बात करेंगे, Step by Step एक लाइव फॉर्म फिल करके बताएंगे ताकि आपको फॉर्म फिल करने में किसी प्रकार की मिस्टेक ना हो और आप इस वैकेंसी के लिए फॉर्म को अप्लाई कर सके इजिली। देखिए ये इसका ऑनलाइन का पोर्टल है जहां से आप फॉर्म को भरेंगे। यहाँ देखेंगे आपको करंट वैकेंसी जो भी यहाँ पे दिख रही है वो आपको यहाँ पे शो होगा। देख रहे हैं ना, इतने सारी करंट वैकेंसी जो है इसमें चल रही है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसका जो एडवर्टाइजमेंट है पोस्ट कोड जीरो नौ से लेकर आप देखेंगे जीरो दस, जीरो ग्यारह, बारह, तेरह ऐसे करके आपको जो है ना यहाँ पे सतहत्तर जो है इस प्रकार की वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। सॉरी यहाँ पे दिया छिहत्तर तरह की वैकेंसी, छिहत्तर सतहत्तर तरह की। तो ये छिहत्तर सतहत्तर तरह की वैकेंसी आप यहाँ पे देखेंगे इसमें नोटिफिकेशन में निकाला गया है। आप यहाँ चौदह सौ निन्यानवे पदों भर्ती को आवेदन दे सकती हैं। चलिए जानते हैं कैसे आपको फॉर्म को भरना है और सबका यहाँ पे डिटेल नोटिफिकेशन आ चुका है। एक बार फॉर्म भरने से पहले आप जानकारी को जरूर पढ़ लीजिएगा। चलिए हमने ओवरऑल जानकारी बता दिया कि आ, क्या कैसे करना है। अब समझते हैं कि कैसे फॉर्म भरना है। अब देखिए फॉर्म भरने के लिए आपको पहले एक नया रजिस्ट्रेशन करना होगा। इससे पहले अगर आप डीएसएसबी का और भी कोई वैकेंसी के लिए फॉर्म भर चुके हैं, जैसे अभी बहुत सारी वैकेंसी इसी साल में आई, बहुत सारी वैकेंसी का आवेदन आप लोगों ने किया, जिसमें क्लर्क था, असिस्टेंट की वैकेंसी थी और भी बहुत सारी वैकेंसी थी, अकाउंटेंट वगैरह की, पीजीटी टीजीटी की वैकेंसी थी। तो अगर उसके लिए ऑलरेडी अपने फॉर्म भर चुके हैं तो आप सीधे रजिस्ट्रेशन नहीं करेंगे, सीधा आप यहाँ पे साइनिंग पे क्लिक करके आप लॉगिन करेंगे, अपनी जानकारी को भर के आप सीधे जो लॉगिन कर सकते हैं। अगर आप पहली बार डीएसएसबी का फॉर्म भर रहे हैं तो आपको एक नया यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना होगा, नया एक आईडी बनाना होगा। तो पहले आप न्यू रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पे क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको अपना नाम लिखना है, यहाँ पे अपना दोबारा नाम को कंफर्म करना है, फिर यहाँ डेट ऑफ बर्थ, हर चीज को दो दो बार लिखवा रहे हैं, फिर दसवीं क्लास का जो है यहाँ पे रोल नंबर, फिर दोबारा दसवीं क्लास का रोल नंबर, पासिंग ईयर दसवीं क्लास का, फिर यहाँ जेंडर, दोबारा जेंडर को बताएंगे, नेशनलिटी बताएंगे, फादर्स नेम, दोबारा फादर्स नेम को लिखेंगे, मदर्स नेम, दोबारा मदर्स नेम को लिखेंगे। यहाँ स्पाउस नेम, अगर कोई लेडीज है, मैरिड है तो अपना हस्बैंड का नाम लिख सकती है। यहाँ पे मोबाइल नंबर, दोबारा मोबाइल नंबर को कंफर्म करना है, ईमेल आईडी, दोबारा ईमेल आईडी को कंफर्म करेंगे। फिर यहाँ पे आपको जो है ना गेट ओटीपी पे क्लिक करना है। जैसे आप मोबाइल ईमेल लिख के गेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे, आपके मोबाइल पे और ईमेल पे, दोनों पे ओटीपी चला जाएगा। आप ओटीपी को यहाँ लिखेंगे, ईमेल वाला, मोबाइल वाला ओटीपी यहाँ पे, तो आप यहाँ पे बॉक्स बना हुआ है, अलग अलग ओटीपी अलग अलग बॉक्स में लिखेंगे। फिर यहाँ पे आपको पूछ रहा है कि आपके पास आधार कार्ड है, यस करेंगे, आधार नंबर लिखेंगे, दोबारा आधार नंबर को कंफर्म करेंगे, आधार पे जिस तरह से नाम है उसको आप यहाँ पे दे सकते हैं। एक पासवर्ड आप बना लीजिएगा, जैसे वैसा आप पासवर्ड बना लीजिएगा। ये पासवर्ड हमेशा यूज होगा जब भी आप लॉगिन करेंगे तो, ठीक है ना। तो ये पासवर्ड आपको बनाना है यहाँ पे और कम से कम आठ कैरेक्टर का होना चाहिए। ए से जेड और जीरो से नाइन, ए से अपर केस लोअर केस वगैरह यूज करते हुए आप पासवर्ड को कंफर्म करेंगे। अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो आप इसे नो करेंगे। तो यहाँ पे आपको अलग आईडी प्रूफ एक देना होगा, कोई एक आईडी प्रूफ इसमें से चुनाव करेंगे, उसकी आईडी संख्या लिखेंगे, उस पर क्या नाम है वो लिखेंगे और उसका प्रूफ यहाँ पे अटैच कर देंगे आईडी प्रूफ को। आपके पास आधार कार्ड है तो मैं कहूँगा आधार कार्ड ही आप यहाँ पे दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। फिर यहाँ पे आपको जो अंडरटेकिंग करना है, इसको डिक्लेयर करना है, प्रीव्यू पे क्लिक करके देखना, अगर सब चीज सही है तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर गलती है तो सबमिट मत करिएगा, एडिट करिएगा पहले। अगर कुछ भी गलती नहीं है तो आप यहाँ पे फॉर्म को सबमिट कर देंगे। फॉर्म सबमिट करते हैं फ्रेंड्स, आपका इस प्रकार से रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल लिख देगा, आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह मिल जाता है और आपको बोला जाता है प्रोसीड करिए। अब क्या करेंगे, आप यहाँ पे जो है प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। प्रोसीड करते हैं फ्रेंड्स, आपका लॉगिन पेज ओपन होगा। यहाँ पे अपना date of birth, roll number, दसवीं क्लास का, फिर पासिंग ईयर, जो आपने पासवर्ड बनाया था वो पासवर्ड, कैप्चा कोड भर के आपको यहाँ पे लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका डैशबोर्ड यहाँ पे ओपन हो जाएगा। लॉगिन करते हैं फ्रेंड्स, इस प्रकार से आप देखेंगे आपका रजिस्ट्रेशन का जानकारी शो होता है। अगर आप इसमें कुछ भी मॉडिफाई करना चाहते हैं तो मॉडिफाई कर लीजिएगा, नहीं गलती है तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, अप्लाई फॉर न्यू एप्लीकेशन का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ देखेंगे जितनी वैकेंसी चल रही है वो सारा वैकेंसी यहाँ पे आपको जो है शो करेगा। सबसे खास बात यह है फ्रेंड्स कि इस भर्ती का फॉर्म भरने के लिए आपको मात्र सौ रुपए एप्लीकेशन फी देने होते हैं। मतलब क्या कि जनरल को, ओबीसी को, ईडब्ल्यूएस को सौ रुपए, बाकी सबको जो है यहाँ पे एप्लीकेशन फी माफ होता है। एससी एसटी को, फीमेल को, इन सबको जो एप्लीकेशन फी माफ होता है। अब देखेंगे आप जिस भी पद के लिए आवेदन देना चाहते हैं उसके सामने आपको अप्लाई का बटन मिलेगा, उसके सामने आप अप्लाई वाले बटन पे क्लिक करके क्या करेंगे, फॉर्म को अप्लाई करेंगे। तो ये सारे पद यहाँ पे आपको शो करेंगे। अब एक बार मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि फॉर्म भरने से पहले आप एक बार जो है फुल नोटिफिकेशन को जरूर रीड करेंगे। इससे क्या होगा, आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन पता चलेगी कि किस पद के लिए क्या क्वालिफिकेशन है। इसमें चौहत्तर तरह की वैकेंसी है। अब सबके बारे में अगर बताने हम लगू तो बहुत ज्यादा समय निकल जाएगा, आधे घंटे हो जाएंगे इस वीडियो का पूरा टाइमिंग। तो आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप एक बार नोटिफिकेशन को पढ़ें और एक बार जाने की इस भर्ती के लिए फॉर्म भरने के लिए क्या क्वालिफिकेशन है, कैसे आपको जो है इसमें जॉब मिलेगा। जैसे मान लीजिए आप देखना चाहते हैं यहाँ पे देखिए इस, इस पद के लिए, तो यहाँ पे पोस्ट कोड दिया हुआ है, यहाँ पे डेंटल मैकेनिक की पद है, इसमें देखेंगे आपको बताया गया मैट्रिक पास होना चाहिए और आपके पास यहाँ पे एसेंशियल क्वालिफिकेशन में क्या बोला गया। तो आप एक बार ऐसे जो है आप नोटिफिकेशन को जरूर पढ़ें और एक बार देखें कि किस पद के लिए क्या यहाँ पे जो है क्वालिफिकेशन बोला गया है। उसके बाद ही आप यहाँ से पोस्ट की सिलेक्शन करें। आप चाहे मल्टीपल के लिए आवेदन देना चाहें तो मल्टीपल के लिए भी आवेदन दे सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम जो यहाँ पे तीन पद के लिए एलिजिबल हैं, जैसे हम यहाँ पे मान लीजिए केयर टेकर के लिए आवेदन देना चाहते हैं तो हम यहाँ पे केयर टेकर पे अप्लाई पे क्लिक करके पहले इसका फॉर्म कंप्लीट कर लेंगे। फिर हम मान लीजिए एलिजिबल है हाउस फादर के लिए तो हम हाउस फादर के लिए आवेदन दे सकते हैं। अगर हम मान लीजिए यहाँ पे एलिजिबल है वेल्डर के लिए, तो वेल्डर के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। तो हम मल्टीपल पोस्ट के लिए फॉर्म भर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। कैंटीन अटेंडेंट के लिए भी एलिजिबल है, उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। स्टोर कीपर के लिए एलिजिबल है, हम उसके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। तो पहले एक फॉर्म को कंप्लीट करिए, उसके बाद आप दूसरे के लिए अप्लाई करिए। आपका एक बार आईडी यहाँ पे बन गया ना, आप लॉग इन करिए और सीधे अप्लाई करिए जिस भी पद के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। चलिए हम यहाँ पे जो है ना एक पद के लिए अप्लाई करके दिखाते हैं स्टेनोग्राफी के लिए। तो हम यहाँ पे जो है स्टेनोग्राफी के लिए फॉर्म भरेंगे, उसके सामने जो है हमारा जो है अप्लाई का ऑप्शन यहाँ देखिए इस तरह से ऑप्शन मिल के आएगा। हम इसके सामने अप्लाई वाले बटन पे क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। आप जिस भी पद के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं उस पद के सामने आपको अप्लाई वाले बटन पे जो है क्या करना है, क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे देखेंगे इस प्रकार से आपका जो है पोस्ट का नाम शो करेगा कि आप कौन से पोस्ट के लिए अप्लाई करना स्टार्ट कर दिए हैं। यहाँ पे अब आपको जो है अपना परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस दोनों यहाँ पे आपको लिखना है पिन कोड के साथ। तो प्रॉपर एड्रेस अच्छे से सही जानकारी यहाँ पे आप जो है लिखेंगे, जो भी आपका प्रॉपर एड्रेस है। उसके बाद से यहाँ पे आपको आएगा कैटेगरी चूज करने के लिए, आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जनरल है, ओबीसी है, एससी एसटी, किस कैटेगरी से आप आते हैं। यहाँ पे आप अपना जो है कैटेगरी का चुनाव करेंगे। मान लीजिए आप यहाँ पे जो है जनरल से आते हैं तो जनरल चूज करिएगा। तो यहाँ पे आपको बताना होगा अगर इस प्रकार के कोई भी सब कैटेगरी से आते हैं तो आप यहाँ से चुनाव करेंगे, वरना इसे छोड़ेंगे। अगर मान लीजिए आप ओबीसी से आएंगे तो ओबीसी चूज करेंगे। तो यहाँ पे आपको इस प्रकार से पूछेगा कि आप दिल्ली के निवासी हैं, ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो दिल्ली चूज करेंगे। अगर आप जो है दिल्ली के निवासी नहीं है, किसी दूसरे राज्य से बिलोंग करते हैं और आप ओबीसी से आते हैं तो इसको आप चूज करेंगे। तो इस तरह से बोलेगा Delhi outside is not eligible category for reservation, मतलब क्या कि आप जो है कैटेगरी रिजर्वेशन के लिए एलिजिबल नहीं है। फॉर्म तो भर ही सकते हैं, लेकिन आपको कैटेगरी में जो रिजर्वेशन मिलता है ओबीसी वाला वो आपको नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि आप आउटसाइड दिल्ली हैं। तो इस तरह से आपको चुनाव कर लेना है। अब यहाँ पे आउटसाइड दिल्ली है फिर भी आपको यहाँ पे अपना जाति सर्टिफिकेट यहाँ पे ओबीसी जो होता है वो आपको देना होगा, इशूइंग डेट, आप किस राज्य से आपने बनवाया अपना जाति, और उसके बाद से यहाँ पे आपको जो है सर्टिफिकेट इशूइंग अथॉरिटी मतलब circle officer, revenue officer, district magistrate, किसके द्वारा आपने जो है वो जाति सर्टिफिकेट बनवाया हुआ है उसका नाम यहाँ लिख देंगे। तो इस तरह से आपको बताना है। अगर आप एस सी से आएंगे तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको जो जानकारी यहाँ पे आपको देना होगा, एस सी की जानकारी यहाँ पे आपको देना होगा। ईडब्ल्यू से आएंगे तो ईडब्ल्यू का यहाँ पे जानकारी आपको देना होगा। और ये बार बार बोलेगा कि आप जो है रिजर्वेशन कैटेगरी के लिए एलिजिबल नहीं होंगे, बट आप फॉर्म भर सकते हैं, भले आपको रिजर्वेशन नहीं मिलेगा। और आप सबको पता ही है कि जो भी वैकेंसी का अगर आप फॉर्म भरते हैं किसी दूसरे राज्य के लिए आप हैं और दूसरे राज्य में फॉर्म भर रहे हैं तो वहां का रिजर्वेशन आपको नहीं मिलता है। तो यही वाला रूल यहाँ पे भी लागू हो रहा है। अगर हम बिहार के हैं और दिल्ली में फॉर्म भर रहे हैं तो हमें रिजर्वेशन नहीं मिलेगा, यही रूल है। तो वही रूल तो यहाँ पे बोल रहा है आपसे, तो आप इस तरह से देख लीजिएगा। अब यहाँ पे आपको किसी बोर्ड के द्वारा डिवाइडेड किया गया तो यस करेंगे वरना नो करेंगे। फिर इसको डिक्लेयर करके सेव एंड नेक्स्ट कर देना है। अब अगले स्टेप में यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको फोटोग्राफ अपलोड करनी है। यहाँ पे पोस्ट कार्ड साइज फोटोग्राफ बोला गया है। पोस्ट कार्ड होता क्या है देखिए समझिए, पहले आप समझ लीजिएगा तो सभी आपको समझ में आएगा। फाइव इंटू सेवन इंच का हाइट और विड्थ बोला गया है, यानी पोस्ट कार्ड का जो साइज है वो इतना इंच का होना चाहिए, वो मतलब बड़ा साइज होना चाहिए। तो फोटोग्राफ आप जाएंगे कहीं भी खिंचवाने तो आपको बोलना होगा कि पोस्ट कार्ड साइज का हमको फोटोग्राफ चाहिए, तो पोस्ट कार्ड साइज वाला ही फोटो आपको बना के देगा जो भी स्टूडियो वाला होगा। तो आपको वो वाला फोटोग्राफ यहाँ पे चूज करके अपलोड करना है। यहाँ पे आपको देखेंगे बताया गया किस प्रकार से आपको क्रॉप करना। अगर आपको फोटोग्राफ का रिसाइज करने में दिक्कत हो रही है, केबी सेट करने में दिक्कत हो रही है, हाइट विड्थ सेट करने में दिक्कत हो रही है, तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये एक थर्ड पार्टी वेबसाइट पे लेके जाएगा।
जहां से फ्री में अपने जो फोटोग्राफ को रिसाइज कर सकते हैं। यहाँ पे आप अपना फोटो को चूज करेंगे, जो भी आप फोटोग्राफ यहाँ से ब्राउज करेंगे, जो भी आप फोटोग्राफ को यहाँ रिसाइज करना चाहते हैं, डायमेंशन में लाना चाहते हैं, और उसको आप जब कर लेंगे तो यहाँ से आपको सेव एज कर लेना होगा, मतलब सेव करके उसे अपने कंप्यूटर में सेव करके फिर उसे आप यहाँ पे अपलोड करके यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे इंस्ट्रक्शन भी दिया हुआ है पिक्सल का, जेपीजी का। अब यहाँ पे आपको जो है अपना सिग्नेचर अपलोड करना है, जो भी आप सिग्नेचर करते हैं। फिर यहाँ पे आपको लेफ्ट थंब इंप्रेशन और राइट थंब इंप्रेशन यहाँ पे आपको अपलोड करना है। तो आपका यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है, साइज वगैरह के आप देख लीजिएगा। और इसी तरह से आप जो फोटोग्राफ को, सिग्नेचर को, left thumb impression, right thumb impression को अपलोड करेंगे और उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट कर देना है। अब यहाँ पे देखेंगे आपका अगले स्टेप में आएगा कि सिलेक्ट क्वालिफिकेशन। तो आप अपना क्वालिफिकेशन को सिलेक्ट करें। जैसे मैंने यहाँ पे मैट्रिकुलेशन पहला वाला ऑप्शन को चूज किया हुआ है कि आप मैट्रिक पास हैं किसी भी यूनिवर्सिटी से या जो है किसी भी स्टेट से, तो आप यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं। तो आप अपने अकॉर्डिंग क्वालिफिकेशन को चूज करेंगे। यहाँ पे और भी बहुत सारा है, जैसे यूरोपियन हाई स्कूल से अगर आपने कर रखा हुआ है, या टेंथ क्लास आप टेक्निकल हायर सेकेंडरी से कर रखा हुआ है जो दिल्ली पॉलिटेक्निक वगैरह होता है, या और भी है जूनियर एग्जामिनेशन आपने कर रखा है जामिया मिलिया इस्लामिया दिल्ली से, या कैम्ब्रिज स्कूल सर्टिफिकेट आपके पास है सीनियर कैम्ब्रिज में, तो आप अपने अकॉर्डिंग हमें बताएंगे। अब यहाँ पे आपको ऐड करना है दसवीं क्लास की जानकारी, तो यहाँ पे हम इस पे चूज करेंगे। अब यहाँ पे उसके अकॉर्डिंग जानकारी देखेंगे खुल के आ रहा है। अब यहाँ पे इस तरह से आएगा, देखिए आपको मैट्रिक आप यहाँ पे चूज कीजिए। अब यहाँ पे आप देखेंगे और भी ऑप्शन आपको खुल के आएंगे। तो आपको ऐसे क्या करना है, क्वालिफिकेशन की जानकारी को ऐड करना है। देखिए आ गया। अब हम यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे, थोड़ा छोटा कर लेते हैं, बड़ा हो गया बहुत ज्यादा। ये देखिए आ गया। अब यहाँ पे आपको जो है अपना परसेंटेज बताना है, कितना परसेंट आपका मिला हुआ है दो डेसिमल तक, किस राज्य से आपने ये मैट्रिक पास किया हुआ है उसको आप चुनाव करेंगे। फिर यूनिवर्सिटी आएगा या बोर्ड आएगा तो आप यहाँ से चूज करेंगे, नहीं आ रहा है तो अदर चूज करके उसका नाम लिख सकते हैं। उसको से थोड़ा सा इधर आएंगे तो यहाँ पे आपको जो है ना बताना है पासिंग ईयर कि कौन सी ईयर में आपने पास किया हुआ है। फिर यहाँ पे आपको इंसर्ट कर देना है। इंसर्ट करते हैं देखेंगे आपका जो है ये आपका क्वालिफिकेशन यहाँ पे ऐड हो जाएगा। ये देखिए हो गया ऐड। अब इसके बाद और कोई क्वालिफिकेशन ऐड करना चाहते हैं इस पे ऐड पे क्लिक करेंगे। ऐड पे क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, अब आपको जो है दूसरा कोई क्वालिफिकेशन आपको ऐड करना होगा, जैसे कि आप मैट्रिक को जानकारी को ऐड करेंगे, जैसे यहाँ पे देखेंगे इस प्रकार से आएगा। तो ऐसे भी आप ऐड कर सकते हैं। हालांकि ये वैकेंसी जो है सिर्फ जो है दसवीं पास पे है, तो हम इसे कैंसिल भी कर सकते हैं अगर हम चाहे तो। तो हम इसे कैंसिल कर देते हैं। अब हम जब यहाँ पे क्वालिफिकेशन को ऐड कर लेंगे उसके बाद हम इसे क्या करेंगे, do want to save, हम सेव कर देंगे। अब सेव होने के बाद से ये डाटा सेव हो जाएगा, ओके कर देंगे। ओके करने के बाद से अब हमको नेक्स्ट का ऑप्शन आएगा, हम नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। अब नेक्स्ट पे क्लिक करते ही अब यहाँ पे आपको जो है इस तरह से पेज प्रीव्यू आ जाएगा। मतलब क्या कि आप जानकारी को वेरीफाई करें कि हाँ जो भी आपने जानकारी यहाँ पे दी सब चीज सही है। अगर इसमें कुछ भी गलती है तो आप यहाँ एडिट करेंगे हर जानकारी को, नहीं गलती है तो आप इसको डिक्लेयर करेंगे, इसको डिक्लेयर करेंगे और फाइनल सबमिट पे क्लिक करेंगे, आपका फॉर्म फाइनल सबमिट हो जाएगा। उसके बाद से आपको प्रिंट आउट निकाल के अपने पास हार्ड कॉपी सुरक्षित रख लेनी है। अगर आपको यहाँ पे फाइनल सबमिट करते हैं, अगले स्टेप में आपको पेमेंट लगता है तो आपको पेमेंट भी जमा करना होगा। तो ऐसे आप क्या करेंगे, अपना जो पेमेंट को जमा करेंगे, जो भी आपका एप्लीकेशन फी लग रहा है सौ रुपये, और उसके बाद आपका जो है फाइनल कंप्लीट हो पाएगा। लेकिन इसके बाद आपको जो है पांचवा स्टेप सबमिट का ही ऑप्शन है, उसके बाद से पेमेंट है। पेमेंट नहीं लगेगा तो आपको सीधे प्रिंट आउट निकल जाएगा, पेमेंट लगेगा तो पेमेंट जमा करना होगा, उसके बाद ही आपका प्रिंट आउट फाइनल जो है निकल पाएगा। तो आशा करता हूँ फ्रेंड्स आपको जानकारी समझ में आएगा कि डीएसएसबी में जो नई वैकेंसी निकाली गई है चौदह सौ निन्यानवे पदों पर, उसके लिए आपको कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है। आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।